Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम class 3 English Grammar का चैप्टर Conjunctions करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में प्रैक्टिस एक्सरसाइज सॉल्व कर करके बताऊंगी, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आप class 3 English Grammar का या class 3 मैथ्स या class 3 सोशल साइंस या class 3 साइंस का कोई भी चैप्टर समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल Learning Notebook पर जरूर आएं। यहाँ हमने इन सभी सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स कवर करे हुए हैं। तो आइए समझते हैं Conjunctions क्या होती हैं। Conjunction is a joining word. Conjunction एक ज्वाइनिंग वर्ड होता है। वो किसको ज्वाइन करते हैं? It joins words, group of words और सेंटेंसेस। तो जो ये Conjunctions होती हैं, या तो ये दो वर्ड्स को ज्वाइन करती हैं या ग्रुप ऑफ वर्ड्स यानी दो से ज्यादा वर्ड्स को ज्वाइन करती हैं या सेंटेंसेस को ज्वाइन करती हैं। देखिए एग्जाम्पल्स के थ्रू मैं आपको ये बात समझाती हूँ। यहाँ पे मैंने एक कंजंक्शन ली है AND. ये एक ज्वाइनिंग वर्ड है जिसे हम कंजंक्शन कहते हैं। सेंटेंस है cricket and tennis are my favourite games, यानी क्रिकेट और टेनिस मेरे फेवरेट गेम्स हैं। तो यहाँ पे मैंने दो वर्ड्स को ज्वाइन करा है, क्रिकेट और टेनिस को ज्वाइन करा है AND यूज करके। तो ये AND जो है वो एक ज्वाइनिंग वर्ड है। I need some coloured paper and a bottle of glue. तो यहाँ पे AND की हेल्प से मैंने ग्रुप ऑफ वर्ड्स को ज्वाइन करा है, कलर्ड पेपर को और बॉटल ऑफ ग्लू को। इसी तरह से Mansi wrote the invitation cards and Mohit decorated the room. यहाँ पे मैंने कंजंक्शन AND की मदद से दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करा है। ये, ये दो अलग-अलग सेंटेंसेस थे, मैंने इनको AND की हेल्प से ज्वाइन किया है। तो इस तरह से हम कंजंक्शन की हेल्प से या तो दो वर्ड्स को ज्वाइन कर लेते हैं या ग्रुप ऑफ वर्ड्स को या सेंटेंसेस को। Now let's see some common conjunctions. And, but, or, because are some common conjunctions. Students, ये जो चारों conjunctions हैं, and, but, or, because, ये बहुत ही कॉमन conjunctions हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में जब हम सेंटेंसेस लिखते हैं या बोलते हैं या हम कहीं पढ़ते हैं तो हमें ये दिखती हैं।
तो पहली कंजंक्शन है AND, जिसे हम हिंदी में कहते हैं और। हम यूज करते हैं बहुत बारी अपने हिंदी के सेंटेंसेस में ये कंजंक्शन और, ठीक है। तो समझते हैं AND के बारे में। And is used to join words or sentences that are similar. तो AND कंजंक्शन वहां यूज होती है जहां हमने ऐसे वर्ड्स को या सेंटेंसेस को जोड़ना है जो एक जैसे हों, ठीक है। And is also used to add more information. अगर वो सेंटेंसेस या वर्ड्स एक जैसे ना हो पर हम कुछ और इंफॉर्मेशन देना चाहते हो, जब भी हम AND को यूज करते हैं। Let's see some examples. She is young, she is pretty. अब ये दो सेंटेंसेस हैं जहां पे हम एक ही गर्ल के बारे में बात कर रहे हैं कि वो यंग भी है और प्रिटी भी। तो इसको मैं कंजंक्शन AND के साथ कैसे लिख सकती हूँ? She is young and pretty. अब मैंने AND यहाँ पे इसलिए लगाया है क्योंकि यंग और प्रिटी ये दोनों ही बातें सिमिलर सी हैं, ये दोनों ही पॉजिटिव हम बात कर रहे हैं उस गर्ल के बारे में, तो इसलिए हमने यहाँ पे AND यूज किया है। She went to the market, she brought some ribbon. अब यहाँ पे हमने ये दो सेंटेंसेस हैं, बताया गया है कि वो मार्केट गई और वो कुछ रिबन भी लेके आई। अब ये दो सेंटेंसेस ये अलग-अलग हैं, पर हमने और इंफॉर्मेशन दी है इधर। हमने कहा वो मार्केट गई और कुछ रिबन लेके आई, तो इसलिए मैंने यहाँ पे AND यूज किया है, ठीक है। हमने और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए, to add more information we have use the conjunction and here. तो याद रखिए कि AND यूज होती है जब हमने सिमिलर बात करनी है या हमने we have to provide more information. Next conjunction है और, जिसे हिंदी में कहते हैं या। और is used to show a choice. और कंजंक्शन यूज होती है जब कोई चॉइस देनी हो। दो ऑप्शंस हैं, हमें कुछ चूज करने की चॉइस देनी है जब हम इसे यूज करते हैं। जैसे कि यूजुअली जब हमारे घर में कोई गेस्ट आते हैं तो हम उनसे पूछते हैं वुड यू लाइक कॉफी और टी, यानी क्या आप कॉफी लेंगे या चाय लेंगे। हम यही पूछते हैं ना, हम ये तो नहीं कहते कॉफी भी ले लो और चाय भी ले लो, हम चॉइस देते हैं कॉफी और टी। तो ऐसे सेंटेंसेस में और यूज होता है। You should take an auto और अ टैक्सी, यानी या तुम्हें या तो ऑटो लेना चाहिए या टैक्सी। ठीक है, यहाँ पे हमने चॉइस दी है, ऑटो या टैक्सी, दोनों में तो जाओगे नहीं तुम बैठ के एक साथ, तो चॉइस दी है और। तो याद रखिए ये जो कंजंक्शन और है ये यूज होती है जहां पे चॉइस दिखानी है। नेक्स्ट कंजंक्शन है BUT, जिसे हिंदी में कहते हैं लेकिन। But is used to join opposite thoughts और आइडियाज। तो ये जो BUT कंजंक्शन होती है ये हम जब यूज करते हैं जब हम बात कर रहे हैं ऐसे वर्ड्स या सेंटेंसेस की जो अपोजिट हों, उनके जो थॉट्स और आइडियाज हैं वो अपोजिट हैं। Let's see some examples. Anil is intelligent but careless, मतलब अनिल बुद्धिमान यानी इंटेलिजेंट है पर केयरलेस है। अब देखिए जो इंटेलिजेंट और केयरलेस ये जो दो एडजेक्टिव्स हैं ये अपोजिट हैं, इन द सेंस कि ये एक गुड क्वालिटी है और एक बैड क्वालिटी है। केयरलेस होना कोई अच्छी क्वालिटी नहीं होती, तो इसलिए यहाँ पे हमने BUT यूज करा है। हिंदी में हम कैसे बोलेंगे इसको? अनिल इंटेलिजेंट है पर केयरलेस है। ठीक है, इसी तरह से एक और सेंटेंस देखते हैं। John fell off a running bus but was not hurt, यानी जॉन चलती बस से गिर गया पर उसको चोट नहीं लगी। अब यहाँ पे भी देखिए दो अपोजिट आइडियाज की बात हो रही है। अगर कोई चलती बस से गिरेगा तो उसको चोट लगेगी पर उसको चोट नहीं लगी, इसलिए हमने यहाँ पे BUT यूज करा है क्योंकि ये दोनों अपोजिट आइडियाज हैं। नेक्स्ट कंजंक्शन है BECAUSE, जिसे हम हिंदी में कहेंगे क्योंकि। तो BECAUSE हम कहाँ यूज करते हैं? It is used to give a reason. जहां पे हमने रीजन देना होता है, एक एक्शन का रीजन देना होता है, वहां पे हम ये कंजंक्शन BECAUSE यूज करते हैं। For example, she is absent because she has a fever. वो एब्सेंट है क्योंकि उसको फीवर है, तो हमने एब्सेंट होने का रीजन दिया है, इसलिए हमने BECAUSE यूज करा है। I am wearing this dress because I like it. मैंने ये ड्रेस पहनी हुई है क्योंकि मुझे वो पसंद है। तो BECAUSE हम यूज कर रहे हैं उन सेंटेंसेस को ज्वाइन करने के लिए जहां पे हमने रीजन देना है।
Now students, let's do practice exercise on these conjunctions. Question is, fill in the blanks with and or but or because. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स मैं कुछ सेंटेंसेस दे रही हूँ, उन्हें हमने ब्लैंक्स को फिल करना है using one of these conjunctions. ठीक है, अभी मैंने आपको सारी Conjunctions समझा दी हैं, अब उनकी हम ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो पहला सेंटेंस है both Virat dash Hardik are in the team. अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि दोनों विराट और हार्दिक टीम में है, तो यानी इधर क्या आएगा, एंड, दोनों की बात हो रही है। Both Virat and Hardik are in the team. Next, she is smart, kind dash intelligent. अब किसी गर्ल की बात हो रही है, बताया जा रहा है कि वो स्मार्ट है, काइंड है और क्या है वो इंटेलिजेंट भी है। तो यानी ये सारी चीजें उस गर्ल के बारे में हो रही है, सिमिलर आइडियाज हैं, तो इधर हम लिखेंगे and. Next sentence, tea is hot dash ice cream is cold. अब इधर देखिए टी को कहा जा रहा है कि वो गर्म है, पर आइसक्रीम जो है वो ठंडी है। दो अपोजिट आइडियाज हैं ये, तो इधर हम क्या लगाएँगे, इधर हम यूज करेंगे BUT. दो अपोजिट आइडियाज हैं इसलिए इधर BUT यूज होगा, एंड नहीं यूज होगा। Next, is our new teacher old dash is she young. अब यहाँ पे क्या जा रहा है कि जो हमारी नई टीचर है, क्या वो ओल्ड है या वो यंग है। अब इधर चॉइस हो रही है, देखिए ओल्ड और यंग, चॉइस दी जा रही है कि क्या वो ओल्ड है या यंग है, तो इधर हम लिखेंगे और। ठीक है, next, Aman is intelligent dash careless. इस सेंटेंस में अमन के बारे में बताया जा रहा है, कह रहे हैं कि अमन इंटेलिजेंट है। इंटेलिजेंट यानी एक उसकी गुड क्वालिटी को बताया जा रहा है। फिर कहा जा रहा है कि वो केयरलेस भी है, तो केयरलेस उसकी एक बैड क्वालिटी है, तो हम इधर लगाएँगे but. Aman is intelligent but careless. ठीक है, अपोजिट, अ, उसकी क्वालिटीज को इधर रिफ्लेक्ट करा जा रहा है, इसलिए हम इधर BUT लगा रहे हैं। We can not eat these mangoes dash they are sour. हम इन मैंगोज को नहीं खा सकते क्योंकि वो खट्टे हैं। क्योंकि इधर हम यूज करेंगे BECAUSE. ठीक है, रीजनिंग दी जा रही है कि मैंगोज को क्यों नहीं खा सकते, तो रीजन के लिए हम BECAUSE यूज करते हैं। Let's see the next one. Stop at the zebra crossing dash you will be fined. तो क्या जा रहा है कि जेब्रा क्रॉसिंग पे रुक जाओ, नहीं तो तुम्हें फाइन कर दिया जाएगा। ठीक है, तो इधर क्या है, इधर चॉइस दी जा रही है, या तो रुक जाओ नहीं तो फाइन हो जाएगा, तो इधर होगा और।
He is working hard dash his examinations begin tomorrow. कहा जा रहा है कि वो बहुत हार्ड वर्क कर रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है, और फिर उसका रीजन दिया हुआ है क्योंकि उसके एग्जामिनेशंस, उसके एग्जाम्स कल से शुरू हो रहे हैं। तो रीजनिंग के लिए हम यूज करेंगे because. Now let's do one more question. Join sentences with correct conjunction. अब यहाँ पे स्टूडेंट्स ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे हमें ये दो सेंटेंसेस गिवन है, ठीक है, और फिर उसके आंसर में उन सेंटेंसेस को उन्होंने ज्वाइन कर दिया है पर कंजंक्शन मिसिंग है, तो हमें यहाँ पे करेक्ट कंजंक्शन फिल करनी है, ठीक है। So let's see this, uh, these two sentences. Anu has a pen, Anu has a pencil. अब उसको जब ज्वाइन करा दोनों सेंटेंसेस को तो क्या लिखा है, Anu has a pen dash a pencil. Anu के पास पेन है और पेंसिल है, ठीक है, दो सिमिलर चीजें हैं, पेन और पेंसिल, तो इधर हम लिखेंगे and. Next, the sun rises in the east, it sets in the west. अब इसको जब इन दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करा तो लिखा गया है the sun rises in the east dash sets in the west. अब यहाँ पे कहा है कि सन ईस्ट में राइज होता है और वेस्ट में सेट होता है, ठीक है, तो इधर हम लिखेंगे and. The house is small, the house is good. जब इन्हें ज्वाइन करा तो सेंटेंस बना the house is small dash good. House छोटा है पर अच्छा है। हम ऐसी बात करते हैं ना कि ये हाउस चाहे छोटा है पर अच्छा है, तो पर के लिए हम यूज करेंगे but. I ran fast, I missed the bus. ये सेंटेंस जब ज्वाइन हुए दो सेंटेंसेस तो हमने लिखा I ran fast dash I missed the bus. मैं तेज भागा पर जब भी मेरी बस मिस हो गई, तो इधर क्या आएगा but. I ran fast but I miss the bus, ठीक है। Is your father a doctor, is your father a teacher. Your father a doctor dash a teacher. अब इधर क्या है, चॉइस दी गई है कि तुम्हारे फादर डॉक्टर हैं या टीचर हैं, तो इसके लिए हम यूज करेंगे और। Walk carefully, you might slip. अब इधर भी देखिए चॉइस हो गई कि ध्यान से चलो वरना तुम गिर जाओगे, ठीक है, तो यानी और, वॉक केयरफुली और you might slip.
I respect him, he is very noble. अब जब इन दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करा तो हमने लिखा I respect him dash he is very noble. अब यहाँ पे रीजनिंग दी गई है कि मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ क्योंकि वो बहुत नोबल है, तो इसलिए हम यूज करेंगे BECAUSE. तो ठीक है स्टूडेंट्स, ये मैंने आपको यहाँ पे काफी प्रैक्टिस करवा दी है इन सभी Conjunctions की।